भारती जन्ता पार्टी ब्रदचेत्र की ओर से आयोजित इस विसाल रेली के मुख्यति थी भारती जन्ता पार्टी के लोगप्रिय राष्टि अध्यक्स आधणिय जगत प्रकास नटा जी भारती जन्ता पार्टी के लोगप्रिय और कर्मट प्रदेश अध्यक्स मान्य स्वतंत्र तेव सिंग जी उत्तर प्रदेश सरकार में मेरे बरेश्ट सहयोगी उपमुख्य मंत्री सी क्योशो प्रसाद मौर्या जी उत्तर प्रदेश में संगठन महामंत्री मान्य सुनील बंचल जी छेत्रिय प्रभारी सी गोविंद नैन सुक्ल जी छेत्रिय अध्यक्स सी रजने कांद माहे सुरे जी छेत्रिय संगठन महामंत्री सी भवानी सिंग जी माननिय उतरब्रदेश सरकार के सभी मंत्री गाण माननिय सांसाथ माननिय विधायक गाण बारते जन्ता पार्टी के सभी पदालिकारिये और इतनी भारी संख्या में ब्रजचेतर से जुड़ेवे सभी उपस्तित भायो बहनो नागरिक्ता कानून के समर्थन में अपना योग्य मार्क दर्शन प्रदान करने और राष्टिय अध्यक्स बनने के बाद पहली बार उत्तरब्रदेश के इस ब्रजभोई पर कदम रखने के लिए में राष्टिय अध्यक्स आदनिय जगत प्रकास नड़्डा जी का आगरा किस एत्यासिक धर्टी पर हिर्दे से स्वागत करता हो अविनंदन करता हो बायो बेनो मानिय नड़्डा जी का मार्क दर्शन लोग सभाचनाओं के दोरान भी उत्तरब्रदेश के प्रभारी के रूप में उत्तरब्रदेश के कारेकरताओं को प्राप्त हुआ था अपनी सहस्ता अपनी सक्रियता अपनी मिलनसारिता और बैचारिक प्रदिबदता के लिए मानिय नड़्डा जी प्रदेश कारेकरता के लिए जहां लोग प्रिय रहे हैं आज से ही नहीं अपने जीवन के एक बड़े कालखंड को विद्यार्थी जीवन से ले करके हिमानचल प्रदेश के अंदर जन प्रतिनिधी और मंत्री के रूप में भारत सरकार के स्वास्त और परिवार कल्यान मंत्री के रूप में भारतिय जनता पार्टी के कारकारी अध्यक्स के रूप में और आज भारतिय चंता पार्टी के राष्टिय अध्यक्स के रूप में उन्होंने सबसे पहले उत्तर प्रदेश की धर्ती में ही प्रवेश किया है मैं इसके लिए आदने नड़ा जी का हिर्दे से स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ भायो बेनो आप सब जानते हैं नड़ा जी जब केंदर में स्वास्त और परिवार कल्याण मंत्री थे उत्तर प्रदेश के अंदर स्वास्त सेवाओं के छेतर में कितना बड़ा कारे हुआ है यह आप भी आपके सामने एक छोटी सी मिसाल में रखता हूँ आधनिये प्रफान मंत्री मोदी जी के मार्ग दर्सन और उनके निर्देशन में उनकी पेड़ा से जब स्वास्ते और परिवार कल्यान मंत्री के रूप में उन्होंने अपना कारे प्रारम किया जो 1947 से लेकर के 2016 तक उत्तर प्रदेश में केवल 12 रसरकारी मेडिकल कॉलेज बन पाये थे और जब नड़ाजी ने स्वास्ते मंत्री के रूप में अपना चार्ज लेकर के कारे करना प्रारम किया उत्तर प्रदेश में दो एम्स पंद्रा गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज कैंसर संस्थान और हर एक जिले के ले कार्डिक एम्पुलेंस दो-दो उपलब्द कराने के साथ साथ प्रदेश के 43 जन्पदों में नड्डा जी ने बड़ी ही सहस्ता के साथ उत्तर प्रदेश के अंदर डालिसिस की यूनिट उपलब्द कराने और मोबाइल मेडिकल बेन के माध्यम से दूर दराज के गाउं में भी स्वास्त सुप्धा उपलब्द हो सके इसके लिए उन्हाने बड़ी सहस्ता के साथ बड़ी उतारता के साथ अपना स्वयोग प्रदान किया और उसका पैणाम है पुत्तर प्रदेश जैसे भारी बरकम प्रदेश में हम लोग आज बहतर स्वास्त सुप्धा प्रदेख नाकरी को प्लब्द कराने की कारवाई कर रहे हैं और यही नहीं दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्त बीमा की योजनाभी आधनिये प्रदान मंत्री मोदी जी के इन्रदेशन में स्वास्त बिभाग ने आयुस्मान भारत के रूप में नड़ा जी के इक कारेकाल में लागू किया था और इसलिए मैं आज उत्तरब्रदेश की धर्दी पर रास्तिय जक्स बनने पर नड़ा जी का हिर्दे से स्वागत करता हूँ अबिनंदन करता हूँ भाईो बेनो हम सब गौरप के अन्भूती करते हैं आधनिये प्रदान मंत्री मोदी जी के नित्रत्व पर एक ऐसा नित्रत्व जिसने भारत के 130 करोड़ लोगों के जीवन में एक विश्वास भरा है आत्म गौरप का भाव भरा है रास्तिय एकतार खंडता की मजबूती के साथ ही भारत की प्रंपड़ा भारत की विरासत और भारत की सांस्कृतिक मुल्य और अधर्सों को आगे पढ़ाने का एक जज़बा भरा है तो अंत्रास्तिय बंच पर भी भारत की प्रतिष्टा को कई गुना आगे वढ़ा करके भारत की ताकत का एसास दुनिया को कराया है हम सब जानते हैं अमेरिका और इरान के बीच में वर्तमान में चले तनाव के मध्यभी दुनिया से एक आवाज निकल नहीं है और वह आवाज है कि अगर भारत मध्यस्ता करेगा तो इस समस्या का समाधान हो सकता है ये है नया भारत इस नियू इंडिया के निर्माण में मोधी जी के संकल्प के साथ और भारत वासी जुड़ सके या आज की आवस्यक्ता है और इस आवस्यक्ता की दिश्टि से आज मैं आप सब के सामने जब नड़ा जी हम सब का मार्क दर्शन करने के लिए आये है तो भायो वेनों हम सब को इस पारे में ध्यान रखना होगा कि वर्दमान की जो भ्रम की स्थिति विपक्स कांग्रेस के नित्रत्तों में कांग्रेसों सपा हो बसपा हो पामपंती दल हो तमाम अन्य छेत्रिये दल हैं जिनकी दुकाने बंदो हो रही हैं उनके द्वारा जब भ्रम किस्तिदी पैदा करने का प्रियास किया जा रहा है तो हमारा दायुत बनता है कि जनता को वास्तिविक्ता के अवबत करा करके हम लोग राष्ट पुनर निर्मान की और एक भारत स्रेष्ट भारत की वर्तमान कारेक्टरम के साथ अपने आपको जोड सकें इस ग्रिष्टि से आस नड़ा जी का अगमन आगरा किस एठ्यासिक धर्ति पर हुआ है वायो बेनो विपक्स की चिड़ का कारण है और वा कारण जिन मुद्दों को इन्होंने वोट बैंक के साथ जोड़ा था भारत की प्रमपरा और विरासत को अपमानित करके अपना वोड बैंक बनाने के लिए जिन मुद्व को इन्हों ने अपने साथ लेकर के चले थे जो नई जिन मुद्व के आदर पर चाते ही नहीं थे किनका समाधान हो आज जब मोधी जी के नित्रत में एक एक करके सभी का समाधान हो रहा है हर गरीब को मकान मिलना है हर गरीब को सोचाले मिलना है हर गरीब को रसोई गैस मिलना ही है हर गरीब को बिदुद कनेक्सन मिलना है हर गरीब को पांच लाख रुपे की स्वास्त भीमा का कबर मिलना है हर किसान को किसान सम्मानी धी मिलना है एक तरफ गरीब कल्याण की योजनाएं कई रेलवे, कई हाईवे, कई वाटरवे ये सबी योजनाएं मिल लई है और एक तरफ भारत के स्वविमान और सम्मान से चुड़ेवे बुद्धों को प्रात्विक्ता के आधार पर उसका समाधान का मार्ग निकालने की कारवाई हो रही है और इस्तितियों में बिपक्स का स्वभाईक रुप से बोखलाट उनकी स्वभाईक रुप से दिखाई दे सकती है कस्मीर में धारा 370 समात होना आतंग बाद के खात्मे की अंतिम ताबुत पर कील है और इस्तितियों में बिपक्स बोखला रहा है पाकिस्तान की भासा बोलना है दुस्मनों की भासा बोलना है यह इस्तिति पान सो वर्सों से अयोग्ध्या में भग्वान राम के मंदिर निर्माण की जो मांग चली आ रही थी 76 से दिक युद्द लड़े हिंदों ने लाकों हिंदु सहीद हुआ लेकिन अयोग्ध्या में भग्वान राम के मंदिर निर्माण का मार्ग मोदी जी के नित्रत्तों में लिखा हुआ है और इस दिस्से में आवान करने के लिए आया हूँ अयोध्या में भग्वान राम के भप्य मंदिर निर्माण के लिए जो कार वर्तमान में प्रारम हुआ है हम सब गारव साली हैं हमें अपनी आँखों से भग्वान राम के भप्य मंदिर का निर्माण देखने का उसर प्राप्त हो रहा है भायो बेनो यह नागरिक्ता कानोन भी इसी करम में जड़ावाद भारत की विरासत और स्मित्ता से जड़ावा में उत्पूर्ण मुद्दा है भारत की प्रंप्रा सरण में आये वे की रक्सा करना और सरण में आये वे की रक्सा करना और हाल में रक्सा करना ये भारत की प्रंप्रा रही है और आज उसी कानुसंड करते वे पहले इस मस्ट क्या जा चुका है ये नागरिक्ता कानून किसी के विरोध में नहीं न किसी जाती न किसी मत न किसी मजब न किसी छेतर न किसी भासा उस सब के बाब जूद फिर विरोध को चित्य क्या ये नागरिक्ता देने का कानून है नागरिक्ता लेने का नहीं तब भी कॉंग्रेस सपा बसपा और तमाम दल विरोध कर रहे हैं हम इनकी वास्तिविक्ता को समझें और इसी वास्तिविक्ता का एसास कराने के लिए आज नड़ा जी का अगमन आगरा किस धर्पी पर हुआ है मैं आज के सौसर पर आप सबसे पस्ट कर देना चाहता हूँ भायो बेनो लोगतंद्र में हर दल को हर ब्यक्ति को अपनी बात को कहने का फुरा दिकार है लेकिन लोगतंद्र की आड में अभी ब्यक्ति की स्वतंद्रता की आड में तोड़ फोड़ और सारजनिक संपत्य को नुक्सान पहुँचाने का दिकार किसी को नहीं अभी ब्यक्तिकी आजादी के नाम पर देश को विखंडन की और धकेलनी की किसी भी ब्यक्ति और किसी भी संगठन को इजाजत नहीं दी जा सकती है और इसीले उतरप्र्देश सरकार ने तै किया कि जिल लोगों ने लोक तंद्र के नाम पर आघजनी की सारजनिक संपत्यों को नुक्सान पहुचाया इसकी भरपाई भी उनी लोगों से हम लोग करेंगे और इसी कारवाई को आज उत्तर प्रदेश सरकार ने आगे बढ़ाया है आज वही लोग आज आ रहे हैं कि साफ गलती हो गई और जब उपद्रवियों को लगा है कि अब उनकी दाल नहीं करने वाली है क्योंकि पहले तो के पैर चूकर के सरकारें उनकी मनत करती थी कि भईया मान जाओ तुम्हें हम यह देंगे और हमने का कि देखे हम सुविता गरीब को देंगे किसान को देंगे नौजमान को देंगे महलाओं को देंगे समाज में बिना भेदवाव सासन की योजनाएं दी गई हैं और दी जा देमेज करने की कीमत भी वसुल में काकार सर्कार करेगी और अगर देश के विरुत-णारे-वाजी किसी ने की तो पिर देश द्रोई धरां के बंद करने की कारवाई भी उनके खिलाब करने की तैयारी तय किया है और आज उसी से लोग घबराव के जो लोग कल तक सीमी के आवान पर पिएफाई के आवान पर जगे जगे आगजनी की घटनाओं को अंजाम दे रहे थे आज उनको लगने लग गया कि अब अवैद रुप से बनाई गई प्रोपर्टी जब तो हो गई तो वे लोग तो दुम दबा करके बैठ गए अब अपनी महन को और पच्चों को आगे करके जगे जगे माहुल खराब करने का प्रियास कर रहे हैं आप चिंत्या की कोई बात नहीं सारे मामलों को सरकार और पृसासन अपने तरीके से समाधान भी निकालेगा आंदोलन और अपनी बात को रखने का अभिकार परतेपको है लेकिन इसके नाम पर उपद्रा और देश द्रोही किर्ट्य करने की छूट किसी को नहीं होगी या कहते वे मैं आज नागरिक्ता कानून के समर्तन में आईजी दिस्रेली में राश्टी अध्यक्स मानिय नड्डा जी का एक बार फिर से हिर्दे से भिनंदन करते हैं मुझे आज आगरा में जब मैं आया हूँ तो सच में ऐसी पवित्र धर्ती जहां गाहितरी परिवार के संस्थापक पंडिश्री राम शर्मा जी का जन्स्थान हो ऐसे जन्स्थान पर आने का मुझे मौका मिला है मैं अपनी होर से उनको नमन करता हुआ इस धर्ती को नमन करता हूँ और फ्रेंडना लेकर के अपने बात को शुरू करता हूँ यह सांस्कृतिक नगरी यह इतियासिक भूमी जिसने देश के इतियास में एक अपना योगदान किया है हमारे सुदंत्रता सेनानियों के भी श्रिंकिला इस पावन धर्ती की रही है मैं आज उनकों भी नमन करके उनसे शक्ति लेकर के आप सब के साथ मान दर्शन के लिए आगे बढ़ते हैं मित्रो मेरा आगरा से कुछ विशेश संबन्ध है जब मैं प्रभारी बन करके आया था तो पहली बैठक भी मैंने आगरा में ही की थी और जब मैं राश्टिय अध्यक्ष बना हूँ तो पहली जनसभा भी मैं आगरा में कर रहा हूँ यह कुछ आगरा के साथ विशेश रिष्टा दिखता है वैसे भी जिम्मेवारी मिलने के बाद प्रथम वार बैकारे करता हूँ को मुखातिब हुआ हूँ मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ भारतिय जन्ता पार्टी जो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है और जिसको बड़ा करने में हमारे पूर्व अध्यक्षों ने अपना बहुत बड़ा योगदान किया है निवर्तमान अध्यक्ष श्री अमित भाई शाह ने पार्टी का आयाम ना सिर्फ संक्या में बढ़ाया बलकि प्रदेशों में सरकार लाने में भी बढ़ाया है मैं आपके मादिम से पार्टी को ये विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि आप सब के सहयोग से आप सब के दब से आप सब के करमठ योगदान से मैं पार्टी को नहीं उचाईयों तक ले जाओंगा और पार्टी को सबसे आगर बढ़ा करके रखूँगा मैं ये भी आपको विश्वास दिलाता हूँ कि संगज़न को आगे बढ़ाने में कारे करताओं का मां सम्मान भी पूरा रखा जाएगा और साथ मिलकर करें हम आगे बढ़ेंगे ये हमारी पार्टी आइडियोलिजिकल बेस्ट नीतियों के आधार पर खड़ी है और हमारी पार्टी कारे करता के आधार पर कैडर के आधार पर खड़ी है इसलिए कारे करता की चिंता करना और विचार के लिए समर्पित रहना इसको आगे बढ़ाने का काम मैं करूंगा और मेरा ये सौभाग के है कि मैं पार्टी का दाइद तो तब समाल रहा हूँ जब विश्व की सक्सियत देश का प्रणाममंत्री नरेतर मोदी जी भार्तिय चंता पार्टी की नमाइंदगी कर रहे है ये मेरा सौभाग ये है इसलिए आदर्णिये मोदी जी की नीतियों को धर्ती पर उतारना पार्टी को सरकार के साथ कंदे से कंदा बिलाकर के चलाना और नीतियों को मजबूती देना ये मेरी जिम्मेवारी रहेगी जिसको मैं पूरा आप सब के सहयोग से करूँगा आज यहाँ पर नागरिक्ता संशोजन अदिनियम के समर्थन में उत्तर प्रदेश में ये छटी रैली है ऐसी रैलियां उत्तर प्रदेश के कई छेत्रों में हुई है और मुझे बताया गया कि कल कानपुर में भी इसी तरीके की बड़ी रैली थी और आज जब मैं ये संख्या देख रहा हूँ तो मैं कह सकता हूँ कि उत्तर प्रदेश में आगरा भी किसी रैली में किसी से कम नहीं रहा है उसने भी बर्चार करके हिस्सा लिया मित्रो पिछले कई सानों तक भारत की राज दीती में जब हुआ एक बहिया जरसा सुनोगे पिछले कई सालों आजादी के पश्चार्ट लिये गए नेंडेयों का भारत में बहुत नुक्सान सहा अगर मैं ये कहूँ कि लम्हों ने खता की और सद्यों ने सजा पाई तो ये गलत नहीं होगा देश की ऐसी सिदी रही हमें आजादी तो मिली लेकिन आजादी मिलने के साथ साथ जो फैसले हुए वो फैसले भारत के लिए घातक सिठी हमें खुशी है कि मोदी जी के नित्रतों में 2019 में 303 MP जीत करके आए और उत्तर पदेश ने भी अपना पूरा पूरा योगदान इसमें किया है इसके लिए भी मैं उत्तर पदेश को बढ़ाई देता हूँ इन आठ महिनों में मोदी जी के नित्रतों में जो कुछ आजादी के समय गलत हुआ था जिसको ठीक करने की किसी में इंबत नहीं रही कॉंग्रेस की सरकारों के पास एंपी की संक्या तो जरूर रही लेकिन इच्छा शक्ती नहीं थी राजने तिक शक्ती नहीं थी लेकिन जब यह ताकत मोदी जी को मिली तो उन्होंने पहली वार इच्छा शक्ती दिखाई और उस इच्छा शक्ती के कारफ जो काम सत्तर साल से लटके हुए थे उनको आठ महीने में पूरा करके दिया है इस बात को हमको ध्यान में रखना चाहिए और हम यह भी कह सकते हैं कि जो लम्हों ने खता की थी और सद्यों ने सदा पाई मौदी जी ने आठ महीने में उन सारे खताओं से निकाल करके सद्यों के लिए हमको आराम दे दिया इस बात को भी हमको समझना चाहिए आज हम नागरिक्ता संशोधन कानून के बारे में चर्चा करोगा एक फैसला हुआ था फैसला यह था कि देश का बटवारा धर्म के आधार पर होगा कभी सोचा नहीं था कि इस फैसले के क्या नतीजे होगी यह एक ऐसा फैसला था जिसमें बीस्वी शताप्दी में सबसे ज़्यादा नरसंहार हुआ लाखों परिवार अपना घर अपनें को छोड़कर अपनी संपत्ती सब को छोड़कर जान बचाने के लिए उन स्थानों को छोड़कर के भारत आये थे लाखों लोग मारे गए थे इतना बड़ा नरसंहार बीस्वी शताप्दी में नहीं हुआ था जो आजादी के समय बटवारे में हुआ और बटवारा धर्म के अधार पर हुआ उस समय 1947 में महत्मा गांदी जी ने कहा कि ये भारत की जिम्मेवारी है कि जो हिंदू, सिख, बहुत, इसाई पाकिस्तान में रह गए है और जिनको रहने में दिक्कत आ रही है उनको भारत में बसाने की जिम्मेवारी भारत के सरकार की है महत्मा गांदी ने 1947 में कहा था कि इन लोगों का बसा करके सरकार में नोकरी देने की जिम्मेवारी भी भारत की है जवालाल नहरू ने 1950 में कहा कि जो लोगों का प्रतारणाद पाकिस्तान में हो रही है उनको हमको भारत के Consolidated Relief Fund से पैसे दे करके उनको युविवस्था करनी चाहिए ये जवालाल नहरू ने Congress Party के नेता ने पुड़ान मंत्री ने कही थी डॉक्टर में मोहंग सिंग 18 दिसंबर 2003 को भारत के डेप्टी प्राइम मिनिस्टर और ग्री मंत्री लाव कृष्ण डवानी को राज़सबा में कहते है कि बांगला देश में हिंदूों की प्रताणना हो रही है उनको भारत में लाकर के बसाने की जिम्मेवारी भारत की होनी चाहिए उप प्रधान मंत्री कृप्या इसमें आप अपने ध्यान दीजिए ये प्रधान मंत्री उस समय मौनमोहन सिंग कहते है जो विबक्ष में थे उस समय दो हजार तीजिए और डेप्टी प्राइम निस्टर लाल कृष्ण डवानी थे जिस बातों को ये कह रहे थे लंबे समय तक उसको किसी ने पूरा किया तो उसको डरेंडर मोधी जी ने पूरा किया और अमिर शाजी ने शिल्पकार की तरह उस शिल्पी बन करके उसको अमजाम दिया है ये हमको समझना चाहिए क्या किया आपको जान करके आश्यरे होगा जब ल्याकत अली और जवाहलाल नहरू का पैक्ट हुआ जिसको ल्याकत जवाहलाल नहरू ल्याकत अली पैक्ट कहते हैं उस समय ते हुआ कि मुसल्मानों की रक्षा भारत में भारत करेंगा क्योंकि भारत में मुसल्मान माइनोरिटी है और पाकिस्तान में इस्ट और वेस्ट पाकिस्तान में हिंदू बौज सिख इसाई क्रिश्टन की रक्षा वहां की सरकारे करेंगा यहां हमारे हां धर्म निर्पेक सम्विधान बना डॉक्टर बियार अबेटकर की नित्रतु गए और वहां इस्लामिक स्टेट बन गया पहले इस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान बना और बार में बंगला देश बन गया इस्लामिक स्टेट 1947 में बुसल, हिंदू, बौद, सिख, इसाई, क्रिश्टन की आबादी पाकिस्तान में 23 प्रतिशत थी 23 प्रतिशत आज पाकिस्तान में हिंदू, सिख, बौद, इसाई की संख्या 3 प्रतिशत रहे गई 3 प्रतिशत कहा गए 20 प्रतिशत कहां चले गई ये लोग बंगला देश में हिंदू सिख बहुत हिसाई की संक्या 1947 में 30 प्रतिशत थी 30 वह घट करके 7 प्रतिशत हो गई 7 प्रतिशत कहां चले गई ये संक्या कहां चले गई ये लोग किसने की इनकी प्रतान न यही लोग वहाँ से विस्थापित होकर के भारत की भूमी पर आए है और मुझे कई दुख भी होता है हमारे दलित नेताओं का हाल देखकर आजकल बड़े-बड़े दलित नेता बड़ी-बड़ी बाते कर रहे हैं और वो CAA Citizen Amendment Act का विरोग कर रहे हैं उनको मालूम नहीं है कि जो लोग भारत में आये हैं उसमें से सत्तर प्रतिशत दलित हैं सत्तर प्रतिशत दलित हैं जिनको भारत में पना दी है रहने का अधिकार दिया है और उनको नागरिकता दी है और सिर्फ मैं कहने के लिए नहीं कह रहा हूं मतवा समाज बंगला देश से आया ये दलित है नमोशूद्र समाज ये दलित है रगुवन्शी समाज, मेगवाल समाज, भीर समाज ये जितने लोग आए है असी प्रतिशत दलित आए हैं जिनको नागरिता प्रदान की गई है लेकिन हमारे दलित नेताओं को और ये कॉंगरेस पार्टी जो कुछ नहीं सीए के बारे में जानती है सिवाए भर्म पहलाने के और कोई काम नहीं कर रही है इनकी राज़िती समाप्त हो गई है इनको समन में आ गया है कि देश बदल चुका है और मौदी जी के नित्र तुमें तीवरकती से आगे बढ़ रहा है इस कारण से उनकी दिक्कट हो रही है कोई मुद्धा नहीं रह गया आप बताइए ये क्या कहते है ये कहते है करोडों लोग भारत में आ जाएंगे अरे तुमने कानून पढ़ा ही नहीं है आने वालों की बात नहीं है जो आ गए हैं जो यहां रह रहे हैं जो बीस भी साल से यहां रह रहे हैं उनको नागरिक्ता दी जा रही है कांग्रेस पार्टी कहती है कि इसमें तुम्हारी नागरिक्ता छिन जाएगी और खास करके मुस्लिम भाईयों को कहा जाता है कि तुम्हारी नागरिक्ता च्छिन जाएगी अरे मित्रो ये कानून नागरिक्ता देने वाला है लेने वाला नहीं है लेकिन क्या बताएं अगर राहुल गांदी दस लाइन भी CAA पर बोल दे और दो लाइन में ये बता दे कि इसमें अब्जेक्शन क्या है तो मैं मान जाओ जाओ मैं मान जाओ जिन्होंने कानून पढ़ा रहीं जानते नहीं जिनको उसकी कोई जानकारी नहीं है वह देश में लोगों को भड़काने का काम कर रही है आपने देखा होगा उत्तर प्रदेश में इतनी जगाओं पर दंगे फैलाने की कोशिश हुई क्या किसी कॉंग्रेसी नेता ने एक वार भी इसकी निंदा की एक वार भी दिंदा की नहीं ये दिंदा इसलिए नहीं की क्योंकि भड़काने का काम ही इन्होंने पुक्ड़ा हुआ इन्होंने भड़काने का काम पुक्ड़ा हुआ आप चाहते हैं क्या कि देश में अस्थिर्ता आए बताईए आप चाहते हैं कि देश में अस्थिर्ता आए आप चाहते हैं क्या अगर देश मजबूत बनाना है तो याद रखना कि C.A. का तो सपोर्ट आप करेंगे ही लेकिन हम सब लोग मिलकर के भारत की धर्टी के लिए जो जो कानूम लाकर भारत को मजबूत बनाना होगा उसको हम आगे बनाएंगे इसको हम पुद्धाम में रखना चाहिए आप देखिए दारा तीन सो सत्तर भारत माता की भारत माता की दारा तीन सो सत्तर बताईए ये कितने समय से लटका हुआ मामला था क्यों नहीं ये पूरा हो रहा था किसने रोका था और अगर ये इतना ही अच्छा कानून था तो आप सरकार में आये ये आप ते इसको पर्मिनेंट क्यों नहीं कर दिया आपको मालू नहीं धारा तीन सो सत्तर आने का अर्थ क्या बना है धारा तीन सो सत्तर आने का अर्थ ये बना है कि आज जम्मू कश्मीर में जहां भारत के एक सो तीन कानून लागू नहीं होते थे धारा तीन सो सत्तर हटने के बाद 103 कानून अब जम्मू कश्मीर की धर्ती पर लाजू हो जाएंगे इस बात को हमको समझना चाहिए आपको जानकारी नहीं कि जम्मू कश्मीर में कोई भी ट्राइबल सीट नहीं थी कोई भी ट्राइबल रिजर्वेशन नहीं था आपको शायद जानकारी नहीं कि जम्मू कश्मीर में बाल मीकी का बेटा सिर्फ सर्फाई कर्मचारी बन सकता था और कुछ नहीं बन सकता था आपको शायद मालू नहीं कि जम्मू कश्मीर की धर्ती पर Anti-Corruption Act नहीं लगता था इसलिए भारत का पैसा खाये चलो मेवा खाते रहो ब्रस्टाचार करते रहो और कोई भी ब्रस्टाचार का कानून तुम्हारे उपर लागून नहीं होता आपको मालूम नहीं कि Prevention Against Sexual Abuse बच्चों के साथ सोशन करना यह कानून जम्हु कश्मीर की धरपी पर नहीं लगता था और 35 भी उटने के कारन अब सारे कानून जम्हु कश्मीर के लिएगेंगे इस चाहिए बढ़ी खुशी है लेकिन यह याद रखो कि एक ऐसी सरकार भी थी और ऐसे नेत्रतों भी था जो राम जन्भूनी पर फैसला नहीं चाहता था एक कॉंग्रेस का नेता कपिल सिबल सुप्रीम कोट में खड़ा हो करके कह रहा था कि इसका फैसला दोहजार उन्निस के बाद करिये नहीं तो इससे भारतिय जन्ता पार्टी को फाइदा हो जाएगा उसने टालने का काम किया आपने फिर से मोदी जी की सरकार बनाई समय पर तरीके से सुप्रीम कोट ने राम जन्भूमी का फैसला कर दिया अब भब राम मंदिर वहाँ बनेगा इस बात को हमको समझना चाहिए अगर हम बात करें UAPA की आज बहुत से टेर्रिस्टों ने यहां आतंग बात मचा कर वो इस देश को छोड़ करके चले गए अभी तक कोई कानून नहीं था जो उस व्यक्ति पर कोई कारवाई कर सके क्योंकि वो देश शोड़ चुका था और हम किसी संगठन को टेर्रिस्ट बना सकते थे व्यक्ति को नहीं लेकिन अब अनलाफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट के तहट टेर्रिस्ट को भी कोई भी टेर्रिस्ट भारप में कोई भी गतिविदी करके दुनिया के किसी भी कोने में चला जाएगा उसके खिलाथ उसको पकड़ कर लाकर के कड़ी करवाई की जाएगी इसका कानून बन चुका इसलिए मित्रो अगर मैं C.A.A. की बात फिर से करूँ तो मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ कि जो लोग धर्म के आधार पर बांगला देश, अफगानिस्तान और पाकिस्तान में प्रतारिक पे जिनकी बहु बेटियों की इज़त बचाने के लिए वो इस धर्ती पर आए और जो लोग दोहजार चौदा के 31 दिसंबर से पहले यहां पहुँच गए है उरको मोदी जी ने भारत की नागरिकता देना तै किया है